रिशी के सर पर तूटा मुसीबतों का पहाल आधी रात को वापिस भागे रिशी जिहां क्या खबर निकल कर सामने आ रही है इंडियन आइडल 13 के कंटिस्टेंट रिशी सिंग से जुड़ी हुई यह हम आपको यहां आज इस वीडियो में बताएंगे बहुत स्वागत है आपके लिए लेकर आए हैं इंडियन आइडल 13 से जुड़ी एक बड़ी खबर जो जुड़ी है शो के कंटिस्टेंट रिशी सिंग से क्या हुआ है रिशी सिंग के साथ क्यों परिशान है रिशी सिंग क्यों रिशी सिंग पर तूट पड़ा है मुसीबतों का पहाल अब क् रिशी की जिंदगी में आगे क्यों वो वापिस लोटे हैं और क्या अब कभी वो वापिस आएंगे ये सारे सवाल आपको इस वीडियो के एंड तक इनके जवाब मिल जाएंगे यहां दोस्तों खबरे आ रही हैं कि रिशी सिंग के परिवार में किसी करीबी की हालत बहुत खराब हो गई थी उनका अचानक से एकसिडेंट हो गया था और जिस वजह से रिशी को आधी रात को वापिस अपने शहर वापिस लोटना पड़ा और रिशी काफी सक पकाये काफी घबराय और परिशान लग रहे थे इस दोरान मेकर्स ने भी उन्हें पूरा सपोर्ट किया और कहा कि वो अपनी परसनल लाइफ पर ध्यान दे और जाएं और अपने परिवार को इस वक्त सपोर्ट करें रिशी आधी रात को भागे और जब वो यहां से गए तो बहुत ही म वापिस आने की तैयारी कर रहे हैं मुंबई तो ऐसा नहीं है कि रिशी वापिस नहीं आएंगे इंडियन आइडल में या फिर रिशी जो है वो इंडियन आइडल छोड़ चुके हैं पर हां ये जरूर है कि एक वक्त पर ऐसा लगने लगा था कि शायद रिशी जो है वो व आपिस अब नहीं आपाएंगे या फिर शायद रिशी अब इंडियन आइडल में नगर नहीं आएंगे पर कहते हैं ना सचे सुर जब होते हैं सची मिहनत जब होती है तो किसमत ही साथ देती है तो ये मुसीबत का पहार जरूर रिशी पर टूटा लेकिन उनका साथ वक्त ने किया है चैनल को सब्सक्राइब तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें